नमस्षकार दोस्तो, ढाईसर अमर में आपका स्वागत है आज की जो ये वीडियो हम बना रहे हैं बेसिकली ये वीडियो उन्यों लोगों के लिए है जो सबसाधा मुझे पमें बॉखे कमेंट बॉक्स में सवाल फिलफ से हैं तो इसमें सबसे पहला सवाल जो मुझे मिला वो है RVS जी का जो इनका सवाल यह है कि इनके करने हैं VX 100 उसमें बैरल में पैलेट फस गही है तो देखें बैरल में से पैलेट निकालना का कोई और तरीका तो नहीं है आपको सिर्फ यही करना होगा कि बैरल को ब्रेक करके उतनी ही मूटी लोहे की रॉड आप ढूंडे और उससे उसको पीछे से प्रेस्टर दालके निकालने कोशिस के रादर वाई साथ कोई तरीका नह दूसरा सवाल जो सवाल तो नहीं है कमेंट अच्छा अमिजी का अबीजी ने मेरे खुकरी वाले वीडियो पर भीडियो बनाई तो सवाल है कि क्या VX100 जो एयर राइफल है। उसके अंदर नाट्रो पिस्टन लगाया जा सकता है। Nx वाला तो बिल्कुल लगाया जा सकते है। नाट्रो पिस्टन दो कर आता है, एक आता है 40 बार का एक आता है 60- 60 पिस्टन है उन दुनों के प्राइस से मैं आप दोनों में से कोई भी ला सकते हैं चुकि मैं आपको यह बता दूँ चाहे SX हो VX हो NX हो इनकी कोई भी मॉडल हो चेमबर सब के सेम है सिर्फ बैरल में बदलाओ होती है लंबाई में चेमबर सब के सेम है यहां तक कि उनके बड्स में भी बिलकुल एक जैसे होते हैं साइज एक जैसी होती है ट्रिगर सिस्टम तो बिलकुल ही सीम होता है सिर्फ टेक्नॉलजी के नाम पे पिस्टन स्प्रिंग में ही बदलाओ आता है इसमें साथ से देखा जाए तो मेरी फेवरेट एयर राइफल वी एक संड़ी रही है सबसे आप देखेंगे मैं वी एक संड़ी वीडियो बनाता हूं चुकि यह सबसे सस्ती और एक अच्छी एयर राइफल मुझे पसंद आती है एक वीएसमें एयर राइफल आपको पहले साथ हजार किया थी अब आठ हजार रुपए में आती है इसमें कुछ भी बिगरता है तो चारसो पांसो में यह एकन एयर राइफल रिपेर हो जाती है तो सवाल यह था कि क्या VX में एैनेकस की फिटिंग हो सकती है तो मैं आपको बस इतना ही कहूंगा कि आपकी प्रेसी होल की कोई भी वेपन हो कोई भी यह राइफल हो उसके अंदर एनेच का समान VX में VX का समान NX में SX में सब का लगया जा सकता है तो आप किसी ली तरका मोडिफिकेशन करना चाहें, कर सकते हैं मेरी सलाम आनिए, तो NX मत लीजिए आप 11-12,000 की एर राइफल खरी देंगे कुछ दिनों बादों बिगड़ जाएगी, अगर तो आपको बहुत ही तकलीफ होगी SX भी मतलें, मेरे किसाब से तो आप VX एर राइफल्स खरीतें और अगर बाद में जब बिगड़े तो आप पिस्टन 3000 की डाल दीजिए तो आपकी 7,000 की 8,000 की एर राइफल है तो 11,000 में बिल्कुल एक प्राण निए आपकी एर राइफल तेयार हो जाएगी, NX की तरह रहेगी VX और बाद में कभी बिगड़े तो आप स्प्रिंग डाल दीजिए आपका काम चलता रहेगा, तो काम आपका कभी नहीं रुकेगा तो यह मेरी एक सला है, अगर आपको सला पसंद आई हो तो जरूर लाइक और शेयर करें मेरे वीडियो को अगला सवाल जो तूछा गया है मेरे इस वीडियो में सबसे पूछी जाते हैं गन की प्राइस को लेके कि आप गन की प्राइस नहीं बताते हैं मैं उन्हीं गन की प्राइस नहीं बताता हूँ जो गन मैं नहीं खरीदा हूँ मैं उन गन की प्राइस ज़रूर बचाता हूँ जो मैंने खरीदी हुई है वीडियो में होती है कहीं ने कहीं प्राइज कहींने कहीं इसके डिसक्रिप्टिशनisc एक कमेंट और है जमें उन्होंने मेरी एक गण ती जिसकी ऊपर माने हंए एक कमेंट और है, जो मैंने 32 की पिस्टल की क्लीनिंग की उपर बनाई थी, जिसमें उन्होंने कहा कि 500 रुपए की गन की उपर 110 रुपए का डप्रोफोर्टी लगा रहे हैं, तो देखिए, मैं बस इतना ही कहूंगा, कि हम जहां हैं, हम इंडिया में हैं, इंडिया में फॉर और्डियन्स की ही वैपन्स मिलेंगे, आपको फॉरिन की वैपन नहीं मिलेंगे, मिनिमुम 3 रुपए आपको second hand air, वैपन्स के लिए थो खर्च करना ही होगा, तो 3 रुप मेरा बजट नहीं था, तो मेरे लिए मजबूरी कहिए, जहें जो कहिए, मैंने 1 रुपए की इंड व्यूंत किया हुआ है कि फेक प्राइज है आपकी जो मैंने एक वीडियो दाले थी अडरेट 8000 रुपीज की तो वीएक संडेट की प्राइज एट थाउजंड ही है मैंने कोई फेक प्राइज नहीं लिखी है बलकि मैं कोसिस करता हूं आपको इतना जन्मिन प्राइज दे सक अचा एक और सवाल में हम लेते हैं जिसमें SK हुसेन जी ने सवाल पूछा है NX200 मोडल में क्या स्कोप लगाया जा सकते हैं और कीमत क्या है तो NX के अंदर आप किसी भी एप्रेसी होल के एर रैफल में स्कोप लगा सकते हैं चुकि उसकी उपर पीछे रेल्स दी हुई होत स्कोप मार्केट में 3,000 से लेके 11,000 रुपे तक के आते हैं यह डिबेंड करता है आपकी प्रजेक्ट में लेकिन स्कोप आपको जल्दी ऑनलाइन नहीं मिलेगा तो अगर आपको चाहिए मैं कोसिस करूँगा मेरे कुछ एक दो फ्रेंड्स हैं जिनकी शॉप्स हैं मैं उन चौधरी जी हैं उन्होंने पूछा है क्या इससे हंटिंग होगी बिल्कुल हंटिंग हो जाएगी आपको जोभी हंट करना हो मगर मेरे रिक्वेस्ट है आपसे कि कभी हंटिंग ना करें मुझे हंटिंग नहीं पसंद है मैं हंटिंग नहीं करता मैं पास कई राइफल्स प वक्तब नहीं करसकता है, लवकुमार जी हैं, इनका सवाल है कि dnax की वॉरंटी का क्या है यानि तो मैं PRISI HOLL की warranty system आपको समझा देता हूँ PRISI HOLL की weapons की warranty system इस तरह के से है कि आप जब उस गुण को खरीदते हैं तो उनकी website पे आपको जा कि उसकी serial number को activate करना होगा within 30 days price खरीदने से तो जब आप खरीदते हों उसके 30 दिन के तो उसके billing अप्लोट कर दें तब आपको एपनी से राइफल पे छे महिने से एक साल तक की वारंटी मिलेगी, अधरवाइज आपको वारंटी नहीं मिलेगी, तो यह इनका सिस्टम है, आप इसको ध्यांते हैं. एक सवाल है, काफी अचा सवाल इनका भी था, कि क्या नाइट्रो जो पिस्टन है इसको हम रिपेर कर सकते हैं, बिल्कुल कोई भी चीज रिपेर हो सकती है, लेकिन मैंने कभी ट्राइ नहीं किया क्योंकि नाइट्रो पिस्टन को खोल देने के बाद बैठाने के लिए उस तरह का मेरे पास कोई समान नहीं है, मैं कोसिस वीडियो ब्रो थैंक्स फॉर दिया है उन्होंने, तो कामों की इस वीडियो पे उन्होंने थैंक्स होला, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपको मेरी वीडियो पसंद आई, तो आज के लिए इतना ही हम करते हैं, आगे जो भी वीडियो आएंगी इस तरह की अगर आपको व मैं कोशिश करूंगा आपके सवालों की जब आप देने के लिए एक चीज़ और मैं कहूंगा चुकि यह मेरे पहले facecam वीडियो है और इतने दिन में मैं पहली बार आया हूँ तो आपके लिए ज़रूर कुछ लाओं तो यह मैंने बनवाया हुआ है अगर जो अच्छा कमेंट करेगा जो इस वीडियो को लाइक और शियर जदा करेगा तो रेंडली मैं किसी को इस तरह के माउस पैड अपनी हर वीडियो में देता रहूंगा तो अगर आपको पसंद आए तो आप ज़रूर लाइक और शियर करें गर्मी बहुत है आप देख सक रहें तो शुक्रिया आपकी सपोर्ड और प्यार का धन्यवाद